रिया आज तुमने बेशर्मी की सारी हदे पार कर दी है निकल जाओ यहाँ से लेकिन तुम्हें ऐसा क्यूं कह रहे हो नशे में धूत रिया गुस्षे से लाल अभीनव की ये बात सुनकर बहुत घबरा जाती है अभीनव आपकी सौरी गई तेल लेने इतना बड़ा राइता फैलाने के बाद आप चाहती हो कि हम सब आपको माफ कर दे जो जेड जी कह रहे है चुपचापई करो लिपिस्टिक लगा के तुमने सुना नहीं निकलो यहाँ से आज पुरी रात तुम बाहर ही रहोगी बारिश में घर वाले रिया को घर के बाहर निकाल देते हैं और वो सारी रात बाहर ही रहती है अगली दिन सुबह वो घर के अंदर जाती है लेकिन उसे कोई भी सीधे मुख बात ही नहीं करता कोई मुझसे सीधे मुख बात क्यों नहीं कर रहा अब ना तो आपसे कोई सीधे मुख बात करेगा और ना ही तेडे मुख क्योंकि आपने कांडी ऐसे किया है कि अब आपकी इस घर में कोई डिमांड नहीं बची लिपिस्टिक लगा के रिया को अपनी गलतियों पर बहुत ज़्यादा शर्मिनगी महसुस होती है वो सब के लिए खीर पूरी बनाती है ये लीजिए मैंने आप सब के लिए खीर पूरी बनाई है बड़े प्यार से बनाई है प्लीज खा लीजिए माजी टेस करके बताई है न दीरे दीरे से ही सह लेकिन मैं हर तरह की डिशेश बनाना सीख रही हूँ हमें तुमारे गंदे और मेले हतों का खाना खाने में कोई दिल्चस्पी नहीं है इसी लिए ये जो भी तुमने बनाया है इसे अभी क्या भी हमारी नजरों से दूर कर दो लेकिन मा जी रिया मादुरी ने जो कहा है वो करो हमने तुमें इस गर में अभी तक रखा है उसी बात का हैसान मानो समझी तुम ठीक है पापाजी रिया रसोई में जाकर खूब रोती है वो अपनी मा के पास जाकर उसे सारी हकीगत बता देती है तभी कुसुम लता और विनद उसे गुस्से से कहते है अब पच्चताय होत क्या जब चिडिया चूग गई खेत विनद जी एकदम सही कह रहे है हमने तो तुझे पहले ही कहा था कि उस बेचारी की जिंदेगी और उसके परिवार का नाम खराब मत कर लेकिन नहीं तुने हमारी नहीं सुनी और चली गई मूँ उठाकर मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ और क्या नहीं ये ले पैसे ये पैसे लेकिन आप मुझे ये पैसे क्यों दे रहे हो पापा जा कोई अच्छी सी शराब पी ले और वापस तमाशा कर तू उसी लाए के रिया को और भी शर्मिनगी महसुस होती है दो दिन बाद जब अभी नव का जनम दिन होता है तभी घर पर महमान आते हैं शालू, चिराग, कुसुम लता और विनोत के साथ रिया अपने बॉस एंतनी को भी इंविटेशन देती है लेकिन पार्टी में कुछ ऐसा हो जाता है जिससे रिया को 440 वोल्ड का जटका लगता है रिया की सास माधुरी और उसकी देवरानी नूपूर दोनों शराब पीकर सब के सामने आते है हेलो वेलकम बैक अमर अकबर वाले एंतनी चाचा हाँ हाँ हरे आपके गाल तो मेरे लिपस्टिक से भी लाल है एंतनी चाचा ओ नो ये माजी और नूपूर ने तो बहुत सारी शराब पी रखी है अब मैं क्या करू इने कैसे रोकू दिखता न दिखता न दिखता न दिख दिखता न दिखता न मेरा नाम माधुर ये दिखता न दिखता न दिखता न वशना खबर है एंतनी का असर है तुमसे मिलने के बाद दिलबर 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 ओ एंथनी एंथनी नुपूर ये सब क्या है रिया वाट रोबिश इस अबे अमर अकबर के एंथनी लूट लूँगी मैं तेरी सारी मनी और हो जाओंगी तुससे भी ज्यादा धनी ही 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 इसी बात पे बोलो अपना सपना मनी मनी मादूरी और नुपूर के इस समाशे से रिया का बॉस अंथनी बहुत गुस्सा हो जाता है रिया दिस इस वेरी डिस्रेस्पेक्टफूल मैं तुम्हें अभी क्या भी फायर करता हूँ क्या का फायर का है आग कही तेरे पिछवाडे को तो नहीं लगी है न अरे रुक तो जा चपडगंजू अंथनी बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है और वह वहां से चला जाता है माजी नुपूर अरे सास और देवरानी के नाम पर आप दोनो कलंक हो कलंक हैरे तू भी बहु होने पर कोई काजल नहीं है तू भी बहु के नाम पर कलंक है कलंक याद है न कैसे हमारी इज़त की धजिया उड़ाई थी तूने उस मेमानों के सामने सबकी बाते सुनकर और अपनी गलतियों का एहसास होने के बाद रिया पूरी तरह तोड़ जाती है इसी लिए वो रोते रोते ब्रीच पर अपनी जान देने जाती है मेरे जीने का कोई वजुद नहीं रहा है अभी मुझे यहाँ से जाना होगा ये दुनिया मेरे लिए नहीं है मेरे शराबी होने के कारण मैंने अपने रिष्टे गवाया अपना काम गवाया मैं नहीं जीना चाहती रिया जान देने ही वाली होती है तभी उसे अभिनव रोक लेता है वहाँ सब लोग आ चुके थे सबको देख रिया बहुत हेरान रह जाती है आप सब यहाँ पर क्यों तुम्हें क्या लगा जब तुम बुरे काम करोगी तब हम तुमारा साथ छोड़ सकते हैं लेकिन अगर तुम अच्छे काम करके अपनी बुराई को सुधार होगी तब हम तुम्हें अकेला छोड़ दे रिया पिछले कुछ दिनों से हम तुमारी परिक्षा ले रहे थे कि तुम वाकई में सुधर चुकी हो या नहीं अक्सेराब गुसा होने पर शराब पीती हो लेकिन पिछले एक हाफते से इतना सब कुछ होने के बावजुद भी आपने शराब की तरफ देखा तक नहीं बहुत थी टैलेंटर फैशन डिजाइनर हो रही आ पर तुम शराब के कारण गलत दिशा में जा रही थी और तुम्हें फिर से सही दिशा दिखाने के लिए मैंने और तुमारे ससुराल वालों ने ये नाटक किया क्या इसका मतलब ये सब एक नाटक था आरिया सिर्फ तु मैं ये नाटक करना पड़ा मैं आप सबसे हाथ जोड़कर माफी मांगती हूँ मैंने जाने अंजाने में बहुत सारे सियाप्पे किये हैं लेकिन अब मैं एक नई शुरुवात करना चाहती हूँ एक नए सीरे से अपने जीवन को जीना चाहती हूँ पिछले एक हाफते में अगर आप सब मुझसे रूटते नहीं और आज का तमशा नहीं होता तो मुझे ये सबक कभी नहीं मिलता इसलिए थैंक्यू सो मच सभी घरवाले रिया को माफ कर देते हैं और उस रात अभिनाव का जनम दिन मनाते हैं और उसी दिन के बाद से रिया एक नई शुरुवात करती है और अपने परिवाद और दोस्तों के साथ खुशी खुशी रहने लगती है